हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली एक बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से lunch bag बनाने वाले हैं। आप उसे हैंड बैग यूज कर सकते हैं, lunch bag यूज कर सकते हैं। काफी अच्छे साइज का हम इसे बनाने वाले हैं। सबसे बड़ी बात, बहुत इजी तरीके से बताऊंगी। और दूसरी बात, इसमें बीच में, वीडियो के बीच में एक मैंने आपको ट्रिक बताई है कि कई बार आप मुझसे कमेंट्स में पूछते हैं कि जब हम साइड ज्वाइन करते हैं तो कई बार प्रॉपर नहीं आती, तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको वो चीज भी बताई है कि कैसे आपको साइड जोड़नी है और उसके बाद कैसे उसको नापना है, कैसे एक्स्ट्रा आपको कट करना है और कैसे एडजस्टमेंट करनी है। तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी और ये बैग भी, बैग का डिजाइन भी पसंद आएगा। तो चलिए बिना डिले के हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने लिया है इस तरीके से एक रेक्टेंगल पीस, नीचे लाइनिंग, बीच में राइस बैग, ऊपर कपड़ा। मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं और उसको सिलाई लगा के रेडी कर लिया है। उसके बाद जो 19 इंच वाली साइड है वहाँ से आपको इसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद यहाँ से आपको मार्क करना है 4 इंच पे और उस निशान को आपको पूरा सीधा स्ट्रेट ऊपर तक मिला लेना है। तो 4 इंच पे ये निशान लगाया, सीधा मिला लिया उसे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से निशान लगाना है 2.5 इंच पे और उसे इस तरीके से मिला लेना है। ऊपर की तरफ से हल्की सी राउंड शेप दे देनी है और इसे इसी शेप में आपको कट कर लेना है। तो ये हमारा कट हो गया। दूसरी तरफ से भी हमें इसी तरीके से कट करना है और ये जो साइड से बच रहे हैं पीसेस, ये हमारे वेस्ट नहीं जाएंगे, इनसे हम अंदर की तरफ पॉकेट बनाएंगे, तो बिल्कुल भी कपड़ा वेस्ट नहीं होगा। तो ये हो गया हमारा कट। अब साइडों पे इस पे सिलाई लगा लीजिए। तो एक सिंगल पीस रेडी हो गया और ये जो साइडों से बचे हुए पीसेस हैं इसकी हम बनाएंगे पॉकेट। तो अब हम इसे साइडों से बराबर कर लेते हैं पहले सारे पीसेस। तो 4 पीसेस बचे हैं हमारे पास साइड से, तो दो दो पीसेस को ज्वाइन करके एक सिंपल पॉकेट बना लेनी है। तो दोनों पीसेस को ज्वाइन कर लिया, ऊपर की तरफ से दोनों पे सिलाई लगा ली। उसके बाद हमें इसे इसके साथ अटैच कर लेना है। तो बीच में सेंटर में रखना है, देखिए इस तरीके से दो तीनों तरफ से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ। तो दोनों पॉकेट हमारी अटैच हो गई। तो देखिए बचे हुए कपड़े से कितनी प्यारी पॉकेट्स बन गई। अब हमें लेनी है 18 इंच की स्ट्रैप। सेंटर पॉइंट से दो दो इंच का निशान लगाना है दोनों तरफ। स्ट्रैप को रखते हुए आपको सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। तो स्ट्रैप हो गई हमारी रेडी। अब हम साइड के लिए निशान लगाते हैं। तो दोनों तरफ देखिए इस तरीके से पहले आपको लगा लेना है निशान। उसके बाद आपको इसे रफ मेज़र कर लेना है कि ये कितने इंच आता है।
तो ये मेरा अप्रॉक्सीमेट आया है सतारह इंच, दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है उन्नीस इंच। तो फाइव इंच इसके बराबर और ये मैंने लिया है नाइनटीन इंच जो मैंने अभी आपके सामने नापा, यहाँ से यहाँ तक और दो इंच एक्स्ट्रा। अब हमें क्या करना है, अब हम इसमें ज़िप लगाएँगे सेंटर में तो इसे सेंटर में से कट करके अलग कर लीजिए और ज़िप को रखिए, सीधी तरफ आपको अंदर की तरफ रखनी है और इस पे पूरे पे आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद पलटते हुए आपको इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है। अब हमें क्या करना है, दूसरी तरफ भी इसी तरीके से हम ज़िप को अटैच कर लेंगे। तो हमने लगा ली है सिलाई और पलटते हुए टॉप स्टिच। तो ज़िप हमारी इंसर्ट हो गई, एक्स्ट्रा ज़िप को कट कर लीजिए। अब मैं बताती हूँ आपको अटैच कैसे करना है। तो आपको पहले सिर्फ एक तरफ से अटैच करना है, यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने सिलाई लगा ली, इसके बाद रफ एजिस को आपको फिनिश कर लेना है। ये देखिए, तो अब मैं इसमें बताने वाली हूँ आपको, आपको एक ट्रिक कि आप इसको इसे कैसे अटैच करना है। तो कई बार जब इस पट्टी को अटैच करते हैं तो कई बार कमेंट्स में मुझे आया है कि उनकी ये बड़ी हो जाती है और प्रॉपर नहीं आती। तो मैं आपको ये बताने वाली मेथड कि आपको किस तरीके से नापते हुए इस इसमें से पहले एक्स्ट्रा कट कर लेना है और उसके बाद आपको सिलाई लगानी है। तो इस वाले पॉइंट को ज़रूर देखिएगा, आपके बहुत काम आएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं हमें इसे इस तरीके से नापना है। देखिए, दोनों तरफ से हमारा जुड़ना है। तो सिला आ, मतलब पूरा सिलने से पहले, साइड सिलने से पहले हम इस पे पहले आधे पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ तक पूरे पे सिलाई ना लगाते हुए आधे तक सिलाई लगानी है और यहाँ पे भी आधे तक सिलाई लगानी है। तो देखिए, मैंने हाफ तक सिलाई लगा ली है, पूरी नहीं लगाई है। अब आपको इसे नापना है, जितना भी एक्स्ट्रा आता है आपका उसे कट कर लेना है और कट करने के बाद हम इसे आगे ज्वाइन करेंगे। तो अगर इस मेथड से करेंगे तो बहुत इजी हो जाता है। देखिए, आपको बिल्कुल क्लोज से दिखाती हूँ। नीचे वाला निशान, इस निशान के ऊपर पट्टी को बराबर रखते हुए जहाँ तक हमारा बराबर आएगा, और यहाँ पे लगा लीजिए पिन या आप निशान लगा लीजिए। ये देखिए, और इस टाइम आपका जितना भी एक्स्ट्रा है उसे आप कट करके अलग कर लीजिए। तो इस वाली पट्टी को हमेशा एक्स्ट्रा ही कट कीजिए और जब भी एक्स्ट्रा होती है उसे कट करके आप इस तरीके से अलग कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, पहले लगानी है सिलाई। तो ये मैंने पिन निकाल दी और यहाँ निशान लगा लिया। तो पहले इसे इस तरीके से पकड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो हमने लगानी है सिलाई। तो ये मैंने सिलाई लगा ली और ये वाली सिलाई लगाने से पहले हम पहले रफ एज को फिनिश कर लेते हैं पट्टी से। तो सिंपल स्ट्रेट पट्टी से रफ एज को फिनिश कर लेंगे और फिनिश करने के बाद अब हम इस सिलाई को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो जो भी एक्स्ट्रा पट्टी थी मैंने कट करके अलग कर दी और ये हमारी साइड देखिए जॉइन हो गई। अब दूसरी तरफ से अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पे भी पूरे पे सिलाई लगा लीजिए।
तो ये हमारी सिलाई लग गई। उसके बाद रफ़ एजिस को हम फिनिश कर लेंगे। तो दोनों तरफ़ से पट्टी से देखिए रफ़ एजिस को फिनिश कर लीजिए। तो रफ़ एजिस हमारे हो गए फिनिश। तो प्रॉपर फिनिश अंदर की तरफ़ दो पॉकेट, ये हमारा बैग देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसे कर लेते हैं सीधा और अच्छे से सारे कॉर्नर्स निकाल लेंगे देखिए इस तरीके से। और ये बहुत ही प्यारा सा बैग बन के देखिए बिल्कुल रेडी हो गया। एक पॉकेट अंदर की तरफ़, एक बाहर की तरफ़, ऊपर की तरफ़ जिप और काफ़ी अच्छे साइज़ में हमारा बैग बिल्कुल रेडी हो गया। तो आप इसे as a lunch bag use कर सकते हैं, सिंपल handbag यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए कितने इजी तरीके से हमारा ये बैग बिल्कुल रेडी हो गया और बिल्कुल भी कपड़ा आपका इसमें वेस्ट नहीं हुआ। साइडों से बचा हुआ कपड़े की भी हमने इसमें अंदर की तरफ पॉकेट्स बना लिए हैं देखिए। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.